नमस्कार दोस्तों, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री Yogi Adityanath उत्तर प्रदेश लौट आए हैं और अपने काम में जुट गए हैं। लगातार वो दो दिनों तक अपने आकाओं से मिले और अपना पक्ष रखा। गौरतलब है कि क्या द्वंद्व इस समय बीजेपी में संघ में चल रहा था, वो मैंने आपके साथ शेयर किया और जो एक एक बात आपने शेयर आपसे की गई है वो बिल्कुल सटीक है। अन-, अरविंद शर्मा को लेकर जिस तरह से द्वंद्व मचा था केंद्रीय नेतृत्व और योगी के बीच, वो संघ के बीच बचाव के कारण अब थोड़ा शांत हो गया। अब शांत इस लिहाज से हो गया कि सिर्फ अरविंद शर्मा को कैबिनेट मंत्री बनाया जाएगा, गोपनीय और नियुक्ति विभाग उनको नहीं दिया जाएगा। लेकिन इसी दौरान वो तमाम चीज़ें, इसके अलावा भी जो दूसरे पक्ष थे वो मैंने आपके साथ वीडियो में शेयर किए। इसी दौरान एक और महत्वपूर्ण बात सामने आई है जो हमारे सूत्र बता रहे हैं कि केंद्रीय नेतृत्व चाहता है कि उत्तर प्रदेश को डिवाइड किया जाए और इसमें पूर्वांचल काटकर अलग सूबा बनाया जाए, और इसको लेकर उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री Yogi Adityanath तैयार नहीं हैं। ये भी एक कॉन्फ्लिक्ट का विषय केंद्रीय नेतृत्व और योगी के बीच बना हुआ था, जिस पर चर्चा हुई। 250 मिनट के करीब योगी ने दो दिनों में अपने केंद्रीय नेतृत्व से मंत्रणा की, पक्ष रखा, चर्चा हुई। 70 मिनट Amit Shah, 80 मिनट पीएम योगी और 120 मिनट जेपी नड्डा। PM Modi 80 मिनट किसी मुख्यमंत्री से मिलते नहीं, इतना समय नहीं देते, लेकिन अगर 80 मिनट मिले हैं तो आप समझ सकते हैं कि किस तरह के कन्फ्लिक्ट होंगे, किस तरह की मंत्रणा रही होगी और किन किन विषयों पर रही। तमाम चीज़ें हैं। योगी पर जो आरोप लग रहे थे ब्राह्मणों की उपेक्षा को लेकर, ठाकुरों को प्राथमिकता दिए जाने पर, कोविड मैनेजमेंट को लेकर और दूसरे तमाम चीज़ों को लेकर, जनप्रतिनिधियों की ना सुनने की वजह से, ये तमाम चीज़ें हैं जिसको लेकर केंद्रीय नेतृत्व अपने आप ही जो जितिन प्रसाद को बिना योगी को और स्वतंत्र देव को विश्वास में लिए ज्वाइनिंग करवाई, अब उनको मंत्री भी बनाया जाएगा। इन तमाम बातों के अलावा केंद्रीय नेतृत्व यानी बीजेपी के जो नेता है केंद्रीय, वो चाहते हैं कि सूबे को डिवाइड कर दिया जाए, पूर्वांचल अलग जिला बना दिया जाए। करीब 25 से लेकर 28 जिलों, 28 जिलों के जो पूर्वांचल है उसको काटकर अलग कर दिया जाए, जिसमें करीब 125 विधानसभा सीट आती है। 125 विधानसभा सीटों में से इस समय करीब बीजेपी के पास 115 सीटें हैं। इतने प्रचंड बहुमत की वजह से ही बीजेपी इतने बेहतर परफॉर्मेंस 2017 में दिखा पाई। इसलिए बीजेपी चाहती है कि अगर सूबे को हम डिवाइड कर दें तो उसका लाभ आने वाले 2022 के चुनाव में पार्टी को मिलेगा। गौरतलब है कि 2011 में मायावती सरकार के दौरान यूपी, यूपी को चार भागों में डिवाइड करने का प्लान था। हालांकि वो अभी तक ऐसे ही पड़ा है केंद्रीय, केंद्रीय गृह मंत्रालय की ओर। तो हालांकि अगर गृह मंत्रालय चाहे तो उसको उस पर निर्णय ले सकता है, जो पेंडिंग जो यूपी सरकार का जो प्रपोजल है।
इसलिए आठ महीने का अल्प समयकाल होने के बाद भी इस काम को अंजाम दिया जा सकता है। इसको लेकर लेकिन योगी मानने को तैयार नहीं। इस पर, इस विषय पर भी तमाम चीज़ों पर चर्चा होने के बाद भी इस विषय पर भी चर्चा हुई कि सूबे को अगर अलग बना दिया जाए Purvanchal को, या फिर पूरी यूपी को ही चार भागों में बांट दिया जाए तो इसका क्या राजनीतिक नफा नुकसान होगा। केंद्रीय नेतृत्व चाहता है कि Purvanchal को अलग बनाया जाए जिसका फायदा होगा, क्योंकि योगी लगातार पिछले पाँच टर्म से वहाँ पर सांसद रहे हैं, गोरखपुर भी Purvanchal में आता है, तो इसका फ़ायदा उनको मिलेगा और योगी वहाँ के सीएम भी बन सकते हैं। दूसरे दूसरे जो पार्ट्स हैं उनको अलग अलग यूपी जो बीजेपी अपनी तरह से सेटल कर कर वहाँ पर अपनी राजनीतिक गोटियाँ सेकना चाहती हैं। ये कन्फ्लिक्ट अभी भी योगी और केंद्रीय नेतृत्व के बीच बना हुआ है, जिसको लेकर भी संघ के अंदर भी विचार विमर्श चल रहा है। अब देखते हैं कि इस पूरे मामले पर किस तरह से बीच का रास्ता निकाला जाता है। वो पूरा मामला सेट हो चुका है, लेकिन इस मामले पर अभी तक कोई निर्णय नहीं लिया गया। दोनों तरफ से सोच विचार कर बात आगे चर्चा के लिए रखने की बात चल रही है। जैसे ही इस पर निर्णय आएगा मैं आपके साथ शेयर करूंगा। आपका क्या कहना है, क्या Purvanchal बनना चाहिए, इसका फ़ायदा किस पार्टी को होगा, या इसके बनने से वहाँ के स्थानीय लोगों को इसका क्या फ़ायदा होगा, आप कैसे सोचते हैं, ज़रूर कमेंट कर कर शेयर कीजिए। अगर आप भी इसी तरह के एक्सक्लूसिव वीडियो या खबरें पाना चाहते हैं सबसे पहले तो कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। नमस्कार।